पंजाबी कल्याण महासभा पिछले 25 वर्षों से Roorkee में निरंतर कार्य कर रही है। हम लोगों ने 96 में यूथ विंग, जिसमें हम लोग थे, हमने यूथ विंग का गठन 96 से हमने शुरू कर दिया था और पिछले 25 वर्षों से हम लगातार क्षेत्र में कार्य कर रहे हैं अपने।
नमस्कार, आप देख रहे हैं the Newswala Network और मैं हूं आपके साथ हेमंत। हमारे साथ मौजूद है संजय अरोड़ा जी, जो कि प्रदेश अध्यक्ष हैं पंजाबी कल्याण महासभा के Uttarakhand के, और आज कार्यकारिणी का विस्तार हुआ है। यमन सचदेवा को यूथ विंग का अध्यक्ष आज चुना गया है। सबसे पहले बहुत बहुत स्वागत सर। और सबसे पहले हमें ये बताइए कि क्या किस एम के साथ जो PanjabiMahasabha है वो काम कर रही है और यमन सचदेवा जी को ही क्यों चुना गया?
पंजाबी कल्याण महासभा पिछले 25 वर्षों से Roorkee में निरंतर कार्य कर रही है। हम लोगों ने 96 में यूथ विंग, जिसमें हम लोग थे, हमने यूथ विंग का गठन 96 से हमने शुरू कर दिया था और पिछले 25 वर्षों से हम लगातार क्षेत्र में कार्य कर रहे हैं अपने। और हम पंजाबी कल्याण महासभा बच्चों के लिए सम्मान समारोह के कार्यक्रम हो या लोहड़ी का कार्यक्रम हो या बैसाखी का कार्यक्रम हो, इस तरह के कार्यक्रम जो हमारे समाज के हैं, समय समय पर समाज को एकत्रित करना फंक्शन के माध्यम से, तो इस तरीके के कार्य हम सब लोग, क्योंकि दुख दर्द जो है जब आदमी मिलता है तो दुख दर्द का एक दूसरे के पता लगता है, तो निरंतर हम ये कार्य कर रहे हैं। और आज हमने यमन सचदेवा जी को जो बनाया था, हमने उनसे बात करी और उन्होंने हमें ये भी इंटरेस्ट दिखाया कि मैं समाज के लिए कुछ वर्क करना चाहता हूँ, तो इसलिए हमने उन्हें ये जिम्मेदारी दी है और बहुत जल्दी हम उनके कार्यकारिणी का भी विस्तार कराएंगे, जिससे वो अलग-अलग वार्डों में उन्हें पाँच-पाँच लोगों को हम जिम्मेदारी दे के और जो भी वहाँ लोग रहते हैं, जो भी इंटरेस्टेड हैं समाज के लिए काम करने के लिए, उन्हें भी हम समाज से जोड़ेंगे।
अच्छा, युवाओं का कितना अहम रोल मानते हैं ऐसी महासभाओं में? युवाओं का रोल कितना इंपॉर्टेंट हो जाता है आज के समय पे, क्योंकि बहुत सारे डिस्क्रिमिनेशन आज भी हम लोग देखते हैं समाज में हो जाते हैं, तो कितना अहम आप मानते हैं?
देखिए, युवाओं का योगदान हर जगह, चाहे आप राजनीतिक पार्टियां समझ लें और चाहे सामाजिक संगठन समझ लें, युवाओं का अहम रोल रहता है, क्योंकि बड़े उतना काम नहीं कर सकते, उनके पास जिम्मेदारियां बहुत ज़्यादा होती हैं। युवा मोर्चे, युवा लड़के जितने होते हैं उन पर इतनी जिम्मेदारियां घर की या परिवार की इस तरीके की नहीं होती ज़्यादा, तो वो ज़्यादा वर्क कर सकते हैं। इसलिए हमने भी ऐसे टीम उनके साथ बनाने की कोशिश कर रहे हैं कि जिससे हम समाज का ज़्यादा से ज़्यादा भला कर सकें।
अच्छा सर, ये जो PanjabiMahasabha है ये सबके लिए काम करेगी या स्पेसिफिकली आपने अपने लिए, हमारे लिए काम करेगी या सब लोगों के लिए, क्योंकि और, और लोगों को परेशानी हो तो उनके लिए आप काम करेंगे?
देखिए, पंजाबी कल्याण महासभा जो हमने बनाई है टीम, ये अपने समाज के साथ साथ अगर समाज में किसी और को भी ऐसी कोई समस्या आती है, कोई समाधान वहाँ निकालने की बैठ के होती है, मैं तो वैसे भी सब समाज में उठता बैठता हूँ और Roorkee में कहीं भी किसी भी बिरादरी में हो, हम तो सब जगह उठते बैठते हैं। एक समाज को इसलिए बनाया जाता है कि जिससे समाज एक जगह संगठित रहे, समाज के साथ कोई परेशानी हो या क्योंकि जब तक हम आपस में एक दूसरे से बात नहीं करेंगे, कुछ समस्याएं ऐसी होती है कि आदमी अकेले बैठे बैठे आदमी सोचता रहता है, और जब चार आदमी मिलकर बैठ के तो सोल्यूशन उसका निकालते हैं तो उसकी कहीं ना कहीं जो समस्या है उसका समाधान होता है और उसके जो दिमाग पे जो भार होता है वो कहीं ना कहीं कम हो जाता है। तो इसलिए हमने इस संगठन की इसलिए हमने कोशिश की है कि जिससे समाज के लोगों का भला हो सके।
अच्छा, मेरा आखिरी सवाल सर, 2022 में इलेक्शन है, आपको भी देखा जा रहा है चेहरे के तौर पर कि आप भी इलेक्शन लड़ सकते हैं और वैक्सीन कैंप्स भी आप लगवा रहे हैं, वो भी अच्छा कार्य है। क्या PanjabiMahasabha से हमें आपके चेहरे के तौर पर क्या देखने को मिलेगा, चुनाव लड़ने के इच्छुक हैं या नहीं? क्योंकि हम पहले भी पूछ सके हैं, हाँ या ना में जवाब दे दीजिए।
देखिए, जो समाज में काम करता है उसकी भरसक ये कोशिश रहती है कि वो समाज के लिए ज़्यादा से ज़्यादा वर्क कर सके।
जी,
ठीक है, मैं आज समाज के लिए जितने भी कार्य हो सकते हैं मैं कोशिश कर रहा हूँ अपनी तरफ से ज़्यादा से ज़्यादा करने की। ये वास्तविकता है कि आदमी अगर किसी सीट पे बैठ जाए तो अगर मैं आज 10% 20% लोगों का काम कर सक रहा हूँ तो सीट पे बैठने के बाद वही मैं 95% लोगों का काम कर सकता हूँ। तो कहीं ना कहीं वो परसेंटेज जो काम की है वो बढ़ती है, क्योंकि समाज में अगर अच्छे लोग आएँ, काम करने वाले लोग आएँ, तो समाज का ज़्यादा भला हो सकता है। अगर पार्टी ने मुझे इस लायक बाद में समझा तो चुनाव लड़ेंगे, चुनाव लड़ेंगे, और अगर नहीं समझा तो कोई बात नहीं, जो हमारी सेवा निरंतर है वो चलती है, चलती रही है और चलती रहेगी।
चेहरे के तौर पर देखे जा सकते। चलिए, बहुत बहुत शुक्रिया सर समय देने के लिए। हमारे साथ मौजूद है संजय अरोड़ा जी। साफ तौर पर कहना है कि 2022 में अगर मौका मिलता है तो चुनाव लड़ा जाएगा, लेकिन अभी समाज के का कल्याण किस तरह किया जाए, समाज में लोगों का भला किस किस तरीके से किया जाए, उस पर ज़्यादा विशेष ध्यान है। लेकिन बाद में हम सवाल पूछेंगे अगर ये चुनाव में होते हैं, पॉलिटिक पॉलिटिकल एग्जीक्यूटिव के तौर पर पॉलिसी मेकिंग पर भी सवाल पूछेंगे किस तरीके से काम करेंगे। अगर ये वीडियो आप हमारे फेसबुक पेज पर देख रहे हैं, प्लीज़ फॉलो कीजिए हमारे पेज को, शेयर कीजिए इस वीडियो को और लाइक कीजिए इस वीडियो को, और यूट्यूब चैनल को प्लीज़ सब्सक्राइब कीजिए। कैमरा पर्सन शिवम के साथ द Newswala Network, शुक्रिया।